इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं धरिया के धंसार से है जहां सौव मिलने से आध़ पास के इलाके में संसनी स्थाइल गई है जी इस वक्त की बड़ी खाबर धंसार थाना छेत्र की जहां सव मिलने से संसनी कल गई है 35 वर्षिये रेक्टी का सव मिला है उसके घर के पास के जारी पेहिं के पास हूं सव मिला है इस वक्त की परी खबर हम आपको बता रहे हैं धनन्जय प्रमानिक उर्ख पबलू है मिर्टव का नाव इस खबर को जाद जानकारी पुछाथ हमारे स्प्राथ जरिया समवादाता गोविंद को खत्रितेल जुड़ चुके हैं जानकारी देविस्तार से जी हां मैं आपको बता दूँ कि धर धन्तार चाना चेत्र अंत्रगत देवांडी की एक ना है जहां पर 35 वर की धनन्जय परमानिक का शव जाड़ियों से मिला है बताया जहता है कि धनन्जय परमानिक रव्यवार की सुबा लगवा की 11 वजे खर से किसी के फोन आने के बाद घर से बाहर निकले थे लेकिन उसके बाद वो घर वापत नहीं आये उनके परिजन लगातार उनकी तालास इधार उड़ार अपने सारे जगाओ पे कर रहे थे जिसकी सुचना कहीं से नहीं मिलने के बाद उन लोगों ने धन्तार ठाना को उनकी गुनसुची की सुचना दर्ज कराई थी लेकिन आज सुबा अले सुबा जब सारे लोग सौच के लिए बाहर जा रहे थे तो देवान दी के पास ही बगल के जाड़ियों में उनका शव मिला है जिसके बाद ठानियों ने उसकी सुचना पुलिस को दी तथा पुलिस मौके पर पहुंच कर शव को अपने कभजे में बहुत बहुत धन्यबाद गोविंद पूरी जनकारी देने के लिए तो इस वक्त की हम बड़ी खबर बता रहे हैं और गोविंद हमारे साथ हमारे संबादाता जुड़े वे तो जो बता रहे हैं तिकि पुलिस भटना सल पर पहुंच कर सब को कभजे में लेकर पुसमाटम के लिए बेज दिया है इस वक्त की भड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं जहां संसार थाना शेत्र में एक 35 वर्फिये युवक्त की सव पराबद है